अस्सलाम वालेकुम। SQL के सीरीज़ में अगेन मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और ये पूरी सीरीज़ देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट का मौजूद है। आज हम बड़ा यूनिक काम करने वाले हैं। वो कौन सा यूनिक काम करने वाले हैं? हम आज से mysql workbench को स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। और अगर आपको नहीं पता कि इसे इंस्टॉल कैसे करना है तो ऊपर कार्ड में या नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिला होगा कि how to install MySQL workbench. ये टोटली फ्री डेटाबेस है रिलेशनल डेटाबेस को मैनेज करने के लिए। तो इसे स्टार्ट करते हैं। MySQL भी बोल सकते हैं, MySQL भी हम इंस्टॉल किया हुआ जो है वो यहाँ पे जाके mysql workbench को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद इसे मैं फिट कर लेता हूँ और यहाँ पे हमारा जो पहला यूज़र हमने बनाया हुआ था उस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने से हमें पता चल जाएगा कि हमारे पास कौन सा यूज़र एक्टिव है। यहाँ पे रूट एक्टिव है और ये कनेक्शन बना हुआ है। अगर आपके पास ये कनेक्शन नहीं आ रहा तो आप ये प्लस बटन पे क्लिक करें और यहाँ पे इसको कोई भी नाम देने के बाद एज it is बाकी चीज़ें छोड़ दें और ओके का बटन दबा दें, तो आपके पास इसी तरीके से एक नया कनेक्शन बन जाएगा। उसको बनाने के लिए यहाँ पे मैं अगर लिखता हूँ MySQL न्यू, ठीक है, बाकी चीज़ें मैं वैसे की वैसे छोड़ देता हूँ, ठीक हो गया, डिफ़ॉल्ट स्कीमा, और यहाँ पे स्टोर इन वॉल्ट, यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड लगाता हूँ, ये मैंने इंस्टॉलेशन के दौरान लगाया था। ओके करता हूँ, बाकी चीज़ें ऐसी की ऐसी छोड़ देता हूँ। होस्ट नेम का मतलब है कि ये लोकल मशीन का आईपी एड्रेस है and this is the port जो यूजुअली यूज़ होती है होस्ट के लिए। अब यहाँ पे हम इसको टेस्ट कनेक्शन पे पहले क्लिक करते हैं, जिससे ये हमें बता देगा कि आपका कनेक्शन ऑटोमेटिकली बन चुका है, ठीक है जी। तो बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो बेसिकली काम ही नहीं करते SQL पे, उन्हें पता नहीं लगता कि किस तरीके से अपना दोबारा से कनेक्शन बनाना है। तो दिस इज़ अ वे। मैं ओके करता हूँ तो ये इस तरीके से न्यू बन जाएगा हमारे पास। इस पर क्लिक करता हूँ तो ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो मैं बेसिकली क्या करता हूँ, इसे क्लोज़ करता हूँ और यहाँ से इसे मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि मेरे पास जो पहले वाला बना है मेरे पास वो ही रहे। इस पर मैं ओके किया, ये रन कर लिया। अब ये हमारे पास इस तरीके से SQL, MySQL या mysql workbench का पूरा इंटरफेस है। मैं बड़ी जल्दी जल्दी मैं आपको बताऊंगा ताकि आपका टाइम ज़ाया ना हो। सबसे पहले ये साइड पे हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन की टैब आ रही होगी, इसको नेविगेटर टैब बोलते हैं। इसके अंदर जितना भी इसका एडमिनिस्ट्रेशन का काम है कि किस तरीके से आपने कोई चीज़ चलानी है, डाटा इंपोर्ट करना है, एक्सपोर्ट करना है, क्लाइंट कनेक्शन बनाने हैं, लेटर ऑन एडवांस जब हम MySQL पे बात करेंगे तो फिर हम इन चीज़ों को देखने वाले हैं, ठीक हो गया। देन आगे हमारे पास जो है इसी तरीके से स्कीमाज टैब है। स्कीमाज के अंदर हमारे डेटाबेसेस होते हैं और टेबल्स होते हैं लाइक दिस। ये वही टेबल्स हैं जो हमने पहले बनाए हैं, इनको हम देखते हैं। तो ये होगी नेविगेशन टैब, ये होगी हमारी क्यूरी टैब। यहाँ पे हम क्यूरी लिखते हैं। फॉर एग्जांपल जो हम कमांड प्रॉम्प्ट में सेलेक्ट या यूज़ डेटाबेसेस या शो डेटाबेसेस की कमांड लिख रहे थे वो यहाँ पे लिखेंगे। And then after that this one is the SQL editions. इसके अंदर आप किसी भी एक टॉपिक के ऊपर जंप कर सकते हैं। मतलब अगर आपको नहीं समझ आ रही कि कौन सा टॉपिक क्या है और कौन सी क्यूरी किस वजह से, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैंने सेलेक्ट की क्यूरी देखनी है तो यहाँ पे पूरी इसकी डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगी आपको।
कि सिलेक्ट किस तरीके से चलना है और सिलेक्ट को यूटिलाइज़ करने के बाद हमने क्या करना है, ठीक है जी। तो ये तीसरी टैब हो गई, तो तीसरा इंटरफेस हो गया हमारे पास। और ये चौथा हमारे पास, सॉरी, सॉरी इसकी जो कंसोल हो गई, और चौथा हमारे पास इंफॉर्मेशन वाला यहाँ पे आ गया। यहाँ पे ऑब्जेक्ट की और सेशन की इंफॉर्मेशन चल रही होती है कि किसने कब रन किया और क्या टाइमिंग चल रही है, ठीक है जी। देन हमारे पास आउटपुट यहाँ पे शो हो रही होती है, ठीक है। आउटपुट को शो करने के लिए आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपके पास अगर आउटपुट के दानेदार जगह के बाद यहाँ पे देखें तो आप इसको मूव अप और मूव डाउन भी कर सकते हैं, ठीक है, बेस्ड ऑन योर और ऑन आइडिया। तो इसको करने के बाद यहाँ पे जितनी आउटपुट होगी, टेबल्स होंगे, वो यहाँ पे शो होने वाले हैं, ठीक है जी। फिर इसके बाद यहाँ पे एडिशन के अंदर मैंने आपको एक चीज़ बताना भूल गया, सेलेक्ट लिखा था तो ये कॉन्टेक्स्ट आ गया, इसका हेल्प डॉक्यूमेंट आ गया कॉन्टेक्स्ट का। ये मैं इसको देखता हूँ तो ये अगर आपने सेलेक्ट के बारे में पढ़ना है कि कमांड कहाँ पे यूज़ होती है, अपडेट कहाँ पे यूज़ होती है, क्रिएट टेबल कहाँ पे यूज़ होती है, कैसे यूज़ होती है, you can just click on the link और ये आपको बेसिकली एक प्रॉपर फाइल के ऊपर ले जाएगा, ठीक है। और देन आप क्या कर सकते हैं, स्निपेट्स भी इनकी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आपके पास कोई स्निपेट सेव है या आपने देखनी है कि किस तरीके से आपने डिफरेंट स्निपेट्स यूज़ करनी है, then you can also use that one, ठीक है। माई स्निपेट्स भी स्टोर कर सकते हैं। स्निपेट क्या होता है, लाइंस ऑफ कोड जो आप यूज़ करते हैं। फिर हमारे पास ये एक दो तीन चार पाँच कंसोल्स हो गए जिसका मैंने आपको बता दिया। नाउ ये इंटरफेस पे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको प्रेफरेंसेस का डायलॉग आ जाएगा कि इसमें क्या क्या चेंजेस करनी है। और अगर आपका फॉन्ट बहुत छोटा आ रहा है तो आप यहाँ पे क्लिक करें और ये सोलह सोलह जितना भी आपने करना है उसे कर दें, ठीक है, अपनी मर्ज़ी से। अगर आपने थीम चेंज करनी है तो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो इट डिपेंड्स ऑन यू। ये प्रेफरेंसेस का बटन है, इसको क्लिक करने से प्रेफरेंसेस आ जाएंगी। इस पर क्लिक करूँगा तो लेफ्ट साइड बंद हो जाएगी ये वाली, ठीक है। इस पर क्लिक करूँगा तो ये राइट बॉटम साइड बंद हो जाएगी, इस पर क्लिक करूँगा तो राइट साइड बंद हो जाएगी। तो जब आपने कोड लिखना होता है तो बेसिकली आप इस तरीके से डिफरेंट किस्म की विंडोज़ जो है उन्हें ओपन कर सकते हैं based on your screen size. अगर आप लैपटॉप पे काम कर रहे हैं तो आप उस तरीके से करेंगे, अगर आप लैपटॉप पे काम नहीं कर रहे तो आप डिफरेंट वे से इसे यूटिलाइज़ करेंगे। अब चलते हैं हम टॉप नॉच की तरफ। यहाँ पे एक होम बटन आपको नज़र आ रहा होगा, होम पे ये कनेक्शंस हैं। अगर आप डिफरेंट कनेक्शंस चला रहे हैं तो अब यहाँ पे आपको गूगल क्रोम की तरह टैब्स नज़र आएंगी। टैब्स नज़र आने के बाद आप यहाँ पे डिफरेंट कनेक्शंस भी ओपन कर सकते हैं, जैसे मैंने पहले किया था तो इस तरीके से वो आ जाएगी टैब। फिर इसके बाद फाइल का बटन है, इसके अंदर नया मॉडल बना सकते हैं, न्यू क्यूरी टैब बना सकते हैं, ओपन मॉडल कर सकते हैं, SQL स्क्रिप्ट को नया ओपन कर सकते हैं और ओपन रिसेंट फाइल कर सकते हैं, रन SQL स्क्रिप्ट, बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे आ जाती हैं। एडिट में वही auto complete, cut, copy paste और प्रेफरेंसेस जो हमने यहाँ से भी चलाई थी प्रेफरेंसेस, ठीक है, तो यहाँ पे भी आ जाएगी। व्यू के अंदर आप बेसिकली होम पैनल्स अगर आपने लगाने हैं तो सेम वही फंक्शन है जो यहाँ से किया था हमने, ठीक है। और अगर आपने शॉर्टकट्स के साथ अपने टैब्स में मूव करना है जो यहाँ पे शो हो रही होंगी, you can press alt shift right और ऑल्ट शिफ्ट लेफ्ट, ठीक है। क्यूरी का लिखना है, एग्जीक्यूट करना है, वो सारे ये यहाँ पे क्यूरी के बटन है और ये भी क्यूरी के बटन है, इस पर हम बात करते हैं।
सर्वर्स, जब हम सर्वर्स पे जाएंगे, डाटा इंपोर्ट कैसे करना है, एक्सपोर्ट कैसे करना है, सर्वर्स को यूज़ करते हुए हम फिर इसको देखेंगे। देन टूल्स पे चलते हैं। टूल्स के अंदर कॉन्फ़िगरेशन के टूल्स हैं, रिस्टोर करना हो यूटिलिटीज़ के टूल हैं और शेल्स वगैरह को चलाने के टूल हैं। ये एडवांस स्टेजेस पे हम यूज़ करेंगे। स्क्रिप्टिंग शेल्स, ये भी वही चीज़ है एडवांस स्टेज पे यूज़ करने के लिए, और हेल्प का बटन है, इसमें पूरे कैटलॉग मौजूद है, लाइसेंस इन्फॉर्मेशन है, डॉक्यूमेंटेशन। मैं हमेशा बोलता हूँ कि आपको डॉक्यूमेंटेशन ज़रूर पढ़नी चाहिए किसी भी एक चीज़ की, तो इससे क्या होता है, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है कि होम स्क्रीन में क्या है, इंस्टॉलेशन कैसे करनी है, कॉन्फ़िगरेशन कैसे करनी है, ठीक है, connect, connection in MySQL workbench कैसे करना है, एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क कौन से हैं, परफॉर्मेंस टूल्स कौन से, डेटाबेस डेवलप कैसे करना है। तो आपके पास हर एक चीज़ इसमें दी गई होती है, आपको इधर उधर घूमने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको टाइम देंगे तो फिर ही आप देख सकेंगे। तो इस वजह से आप हेल्प पे जाके डॉक्यूमेंटेशन हर सॉफ्टवेयर की ज़रूर टाइम लगाया करें ताकि आपको समझ आए। फिर अपडेट देखनी है कि अगर ये मेरे पास लेटेस्ट वर्जन है कि नहीं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, इसको अपडेट भी कर सकते हैं। जिनके पास अपडेटेड नहीं है वो देख सकते हैं। वर्क बेंच मैं जो यूज़ कर रहा हूँ वो 8.0 है, 8.0.30 बिल्ट है और ये 64 बिट मैं यूज़ कर रहा हूँ, जिसकी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस मैंने आपको बता दिया था। ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर है। अब हम इंटरफेस को देखने के बाद अब आगे चलते हैं, ठीक है। mysql workbench के अंदर हमने डाटा या SQL की एक पूरी की पूरी डेटाबेस को कैसे हमने इंपोर्ट करना है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको आंसर करते हैं कि हमने डाटा को कैसे इंपोर्ट करना है। डाटा क्या है और डेटाबेसेस क्या है, मैंने आपको बड़ी डिटेल में पहले बता दिया। स्कीमाज पे चलते हैं। अब मेरे पास इस यूज़र में जो रूट यूज़र है, तीन डेटाबेसेस हैं। एक सिस्टम का है जो हमारे लॉग्स और बाकी फाइलें देखता है, तो ये हमारे लिए तकरीबन यूज़लेस होता है। और जो एक मैंने बनाया था अमार डी बी का और दूसरा बनाया था Codanics डी बी का इन आवर प्रीवियस एग्जाम्पल्स। अब एक डेटाबेस के अंदर मुख्तलिफ टेबल्स होते हैं, ठीक है, और उसकी व्यू की इंफॉर्मेशन होती है कि किस तरीके से आपने व्यू कर सकते हैं उसको, और फिर बाद में उसके स्टोर्ड प्रोसीजर होता है। ये प्रोसीजर वो होता है कि अगर आपके 5 से 7 टेबल्स हैं तो उनके अंदर रिलेशन किस तरीके से बना है, या क्यूरी लैंग्वेज को यूज़ करते हैं उनको कैसे हमने रिट्रीव करना है। यही खासियत है SQL की कि इसके अंदर आप ये स्टोर्ड प्रोसीजर्स की वजह से फास्ट पेस पे डाटा रिट्रीव कर सकते हैं। अगर 6 मिलियन, 7 मिलियन, 8 मिलियन रोज़ भी हैं तो आपको इतना टाइम नहीं लगता, just because of this stored procedures. And then functions होते हैं उस टेबल्स के जो उनको रिलेट करते हैं। हम एग्जांपल्स में देखेंगे कि किस तरह के रिलेट करते हैं। अब हम देखते हैं कि ये अमार डी बी एक डेटाबेस मैंने बनाया, दूसरा बनाया था Codanics डी बी, ठीक है। तो इसके अंदर हमारे पास ये स्टूडेंट्स का डेटाबेस था। Now what we are going to do, we are actually going to see के टेबल्स के अंदर क्या है। अब यहाँ पे क्लिक किया, टेबल आ गया Codanics डी बी के अंदर, स्टूडेंट्स का हमने जो बनाया था। यहाँ पे देखेंगे तो हमारे पास इसकी इंफॉर्मेशन आ जाएगी।
कि ये डाटा कौन सा है, इसके अंदर कहाँ पे पड़ा हुआ है ये डाटा, ठीक है, फाइल कौन सी है, डेटा का पाथ क्या है, आईबीडी फाइल होती है टेबल की, सॉरी, और फिर इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं, इसका नाम क्या है डेटाबेस का, codanics का है, और इसकी इंफॉर्मेशन है, टेबल इसके अंदर है। देन कॉलम नेम कौन कौन से हैं जी मेरे पास, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम और स्टूडेंट एज। तो इस तरीके से आपको पूरी इन्फॉर्मेशन एक टेबल की मिलती है। इंडेक्सेस कौन कौन से हैं, प्राइमरी की कौन कौन सी है, इसके अंदर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, नल वैल्यूज़ की मिल जाएगी। अब देखें ये मुझे नीचे वाली टैब तंग कर रही है ना, मैंने इसको बंद कर दिया, ठीक है। तो ये इसको फ्रेंडली यूज़ करने के लिए, राइट वाली का भी कोई फ़ायदा नहीं, तो इस तरह कर दिया। ट्रिगर्स हैं हमारे पास, फॉरेन कीज़ हैं, पार्टीशंस हैं, ग्रांट्स हैं, डी डी एल है, ठीक है। डी डी एल क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे फ्यूचर में, और बाकी जो डी डी एल की तरह और भी इकसाम होती है, मैं अभी आपको तंग नहीं करूँगा उन चीज़ों को बता के। हम जब एडवांस स्टेजेस पे SQL देखेंगे तो उसके हम अंदर इनको देखने वाले हैं। तो ये इसकी इन्फॉर्मेशन मैंने कर ली। अब नेक्स्ट इसके साथ हमारे पास रेंच का एक बटन है जिसको सेटिंग बोलते हैं यूजुअली हम, उस पर मैंने क्लिक किया, मैंने दो दफ़ा क्लिक किया तो आपने गौर किया यहाँ पे टैब्स ओपन हो जाती हैं। ये वही टैब्स हैं, आल्ट शिफ्ट राइट करेंगे तो ये वाली हमारे पास शॉर्टकट में आएंगी। मैं समझ रहा था कि ये वाली होने वाली है, तो अब आपके पास इनको कैसे करना है, फिर आपने इनको शॉर्टकट कैसे यूज़ करते हुए यूटिलाइज़ करना है ये आप ढूंढिएगा। मैं समझ रहा था कि ये शॉर्टकट इसका होगा, मैंने कभी यूज़ नहीं था किया शॉर्टकट, चलो अच्छी बात है पता चल गया। तो खैर ये टैब मैंने इसको बंद कर दिया। अब ये मेरे पास टैब आ गई, टेबल का नेम है, चेंज भी कर सकते हैं, सेटिंग का मतलब है इसको चेंज करना, ठीक है। कमेंट्स कर सकते हैं आप इस टेबल पे, इसकी प्राइमरी की, सेकेंडरी की, और वो जो हमने कोडिंग के साथ लिखा था सारा आप क्लिक की बेस पे कर सकते हैं, ठीक है। यूनिक है, ठीक है, प्राइमरी की है, नॉट नल है, ठीक है। फिर बाद में डिफरेंट चीज़ें यहाँ पे आ रही हैं हमारे पास, एक्सप्रेशन उसके, ठीक है, ये सारे लिखे हुए हैं। यूनिक है, बाइनरी है, अनसाइंड है, जीरो फिल है, तो ये इसकी एब्रीवेशन है। अगर एब्रीवेशन का ना पता चले तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक हो गया जी। अब स्टूडेंट आईडी ऑटो इंक्रीमेंट पे लगी हुई है, ठीक है, तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्टूडेंट्स क्रिएटेड डेटा, आप ये खुद बना सकते हैं, कोई इतना बड़ा डेटाबेस नहीं है। मैंने क्लिक किया, अप्लाई किया, अप्लाई करने के बाद वो यहाँ पे कमांड दे रहा है जो मैं लिख के अल्टर कर रहा था ना, अब ये mySQL मुझे खुद से कमांड दे रहा है। मैं इसको कहता हूँ ठीक है यार कर दे अप्लाई। इसने अप्लाई किया, वो कहता है एग्जीक्यूट करने, मैंने कहा कर दो। अब ये डेटाबेस का नाम यहाँ पे चेंज हो चुका है, ठीक है। क्या हो गया चेंज होके ये चेक करें, हमने जो यहाँ पे कमेंट लिखे थे, सॉरी नाम की बात कर रहा हूँ, कमेंट ऐड हो गए हैं। अब हमने कैसे देखना है इसको, व्यू कैसे करना है, ठीक है। मैं ये पिछली बंद कर रहा हूँ, क्यूरी भी बंद कर रहा हूँ। अब ये हमने देख लिया, ये वाला पॉइंट देख लिया। अब तीसरा है ये वाला व्यू टेबल वाला। तीन हमारे पास यहाँ पे आइकन आ रहे होते हैं, आई का, रेंज का और तीसरा व्यू टेबल का, थंडर ऊपर उसके आ रही है।
उस पर क्लिक करता हूँ तो इस तरीके से हमारे पास इस तरह क्यूरी शुरू होनी, व्यू टेबल की क्यूरी आ गई यहाँ पे। इसका मतलब यह है कि जब कमांड प्रॉम्प्ट में हम ये वाली चीज़ लिखते थे तो हमारे पास टेबल आता था। अब उन्होंने क्या किया, सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करने के बाद इस पर क्लिक के ऊपर इस क्यूरी को ऐड कर दिया कि आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये क्यूरी यहाँ पे ऑटोमेटिकली लिख के एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। अब ये क्यूरी यहाँ पे लिखी गई, यहाँ पे एग्जीक्यूट हो गई। नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे एग्जीक्यूट होने के बाद हमारे पास स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम और स्टूडेंट एज यहाँ पे व्यू हो गया, ठीक है। तो असल में इस तरीके से आप इसको व्यू कर सकते हैं, ठीक है जी। अब अगर आपने वैल्यू ऐड करनी है तो मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई भी नाम ऐड करें, यहाँ पे मैं करता हूँ हमज़ा और यहाँ पे कर देता हूँ 23, ठीक है। ये मैंने ऐड किया, अप्लाई किया, तो ये चेक करें, वो फ़ौरन से क्यूरी आ गई कि एक रिकॉर्ड और ऐड करने वाला है ये, मैंने कहा कर दो, तो इस तरीके से ये चेंज हो गया। तो आप इसको यहाँ पे क्यूरी लिख के भी कर सकते हैं, but based on your experience I think अगर आपने एक्सेल पे काम किया तो आप यहाँ पे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से स्टूडेंट नेम फील्ड है और ये रिकॉर्ड्स हैं। अगर रिकॉर्ड ऐड करना है तो क्लिक करके करते जाएँ, यहाँ पे रिकॉर्ड ऐड हो जाएंगे। एडिट करना है तो करंट रो पे एडिट पे लगा दें, इंसर्ट न्यू रो करनी तो यहाँ पे क्लिक कर दें, और यहाँ पे अगर क्लिक करेंगे तो डिलीट सेलेक्टेड रो, ये मैंने डिलीट सेलेक्टेड रो अगर आपने करनी है तो यहाँ से रो सेलेक्ट करें। फॉर एग्जांपल मैंने ये वाली रो सेलेक्ट की है, ठीक है, इसको मैंने डिलीट करना है तो इस पर क्लिक करूँगा, वो डिलीट हो जाएगी, ठीक है। ऐड करनी तो इस पर क्लिक करूँगा, ऐड हो जाएगी। एडिट करनी तो इस पर क्लिक करूँगा, एडिट हो जाएगी। फ़िल्टर करनी है तो यहाँ पे आप कुछ भी लिखेंगे, फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे कोई नाम लिख देते हैं रो का, मैं लिख देता हूँ 5 या 4, 4 नहीं है कोई भी मेरे पास, इस वजह से कोई नहीं आई, 5 लिखता हूँ तो ये मेरे पास आ गई। तो आप इस तरीके से सर्च बटन के अंदर भी लिख के ये चीज़ें देख सकते हैं। फिर रिजल्ट्स ग्रिड, यहाँ पे क्लिक करेंगे, रीसेट ऑल सॉर्टेड कॉलम, यहाँ पे जो सॉर्ट किया होगा आपने वो सारा आ जाएगा, ठीक है। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट, ठीक है। अब यहाँ पे एक्सटर्नल फाइल से भी आप डेटा इंपोर्ट कर सकते हैं या एक्सटर्नल फाइल में स्टोर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला डेटा मेरे पास, इसको मैंने एक्सटर्नल फाइल में एक्सपोर्ट करना है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरे पास पूछने लग जाएगा कहाँ पे स्टोर करना है। मैंने डेस्कटॉप पे SQL का फोल्डर बनाया, उसके अंदर C S V, H T M L, JSON, S Q L, insert statement, Excel spreadsheet में, ठीक है। तो आप इस तरीके से बहुत ज़्यादा फाइल्स में सेव कर सकते हैं। यूजुअली हम सी एस वी में करते हैं, मैं इसको नाम देता हूँ स्टूडेंट्स का, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली ये सी एस वी में फ़ाइल सेव होगी। अभी देखते हैं कि सी एस वी में सेव हुई है कि नहीं हुई। तो ये देखें जी, ये हमारे पास फाइल आ गई। इसको एक्सेल में ओपन भी कर सकते हैं हम। तो इस तरीके से आप देखें कि हमारे पास बड़े से बड़े डेटा सेट को हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं यहाँ से और यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट करना है तो यहाँ पे हम पाथ देंगे, सी एस वी मैंने ओपन की, नेक्स्ट किया, ठीक है। तो क्रिएट न्यू टेबल, स्टूडेंट 1 का टेबल बनाता हूँ इसको, नेक्स्ट करता हूँ, ठीक है। बाकी कोडिंग मैंने वही रहने दी, स्टूडेंट आईडी की इंटीजर कर दिया, टेक्स्ट कर दिया नेम को, या वार कैर करना है तो अपनी मर्जी से उसको भी कर सकते हैं, but I will leave it like that. Next, prepare import, import data file, the following task will be performed, I said okay, next and finish. तो ये आप देखें हमने क्या किया, यहाँ पे एक नया टेबल इंपोर्ट कर लिया। बट जस्ट इमेजिन यहाँ पे तो आया ही कुछ नहीं, तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ जाना चाहिए वो। लेट्स सी कि आया कि नहीं आया, यहाँ पे चेक करें तो क्या हुआ, अम्मार डीबी के अंदर आ गया है। रीज़न क्या है, हम डेटाबेस जो यूज़ कर रहे हैं वो नीचे ये देखें अम्मार डीबी यूज़ कर रहे हैं। अगर Codanics डीबी यूज़ कर रहे होते तो Codanics में आता, ठीक हो गया। तो अम्मार डीबी में आया, अम्मार डीबी को हम यहाँ से व्यू करते हैं तो लुक ये हमारे पास डेटाबेस आ गया। तो इस तरीके से आप फाइल बड़ी से बड़ी अपने डाटा सेट की फ़ाइल को भी इसमें इंपोर्ट कर सकते हैं। अब इसको डिलीट करना है तो यहाँ पे राइट क्लिक करें तो ये आपके पास ऑप्शंस आ जाएंगी, ठीक है। मैं यहाँ से ड्रॉप टेबल करता हूँ, ड्रॉप नाउ हो गया, यहाँ तक समझ आ गया आपको। अब ड्रॉप के बाद आपने अगर नया टेबल क्रिएट करना है तो क्या करेंगे, सिंपली टेबल पे क्लिक किया, राइट क्लिक किया, क्रिएट टेबल। टेबल जो लुक लाइक टाइम स्टैम्प्स हो, यूज़र हो, ये टेम्पलेट्स दिए हैं उन्होंने, ठीक है। टेम्पलेट से करना है तो यहाँ से search table data, table data import wizard, refresh all. Refresh आपने करते जाना जब टेबल लगाना है। अब मैं यहाँ पे नया टेबल क्रिएट करता हूँ। न्यू टेबल का नाम मैंने दिया फॉर एग्जांपल शागिर्द, शागिर्द नाम दिया इसका। पहला कॉलम नेम मैंने रखा आईडी, आईडी को मैंने इंट लगा के ऑटो इंक्रीमेंट लगा दिया। ऑटो इंक्रीमेंट में ऑटोमेटिकली नॉन नॉट नल और प्राइमरी की हो जाएगा। दूसरा मैंने कर दिया नेम, वार कैर पैंतालीस, वो ऑटोमेटिकली हो गया, ठीक है मेरे लिए, ठीक है जी। तीसरा मैं कर देता हूँ एज, ठीक है। इस तरीके से ये टेबल बन रहा है जी, सिटी, ईमेल, ठीक है। तो ये मेरे पास टेबल बन गया। अब आप देखें आप इस तरीके से इजीली टेबल बना सकते हैं। कमेंट कर दें इस पर, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कमेंट करता हूँ एम आई वाला टेबल, एम आई टेबल बना लिया, ठीक हो गया। अप्लाई किया, लो जी अप्लाई अप्लाई। ये हमें कोई पाँच सेकंड लगे हैं टेबल जनरेट करने में, ठीक है। इसको व्यू करके देखें तो इस तरीके से टेबल आ गया। अब इसके अंदर वैल्यूज़ ऐड करनी है तो यहाँ पे आप वैल्यूज़ ऐड कर सकते हैं। इसमें रहने दें, इसको लिखें हम आर एज ट्वेंटी टू कर दें, सिटी कर दें फैसलाबाद, ईमेल कर दें at at Gmail dot com. Just imagine ये मैंने कर दिया, अप्लाई किया, अप्लाई किया तो ये रिकॉर्ड इसके अंदर सेव हो गया, ठीक है जी। तो आप इस तरीके से डेटा ऐड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखें ऑटोमेटिकली वन आ गया। तो बेसिकली क्या है, ये एक्सेल की शीट की तरह ये नीचे वाला काम कर रहा है, ठीक है। आप इसको यहाँ पे क्लिक करें तो आपका डेटा भी फिट हो जाएगा।
तो ये एक्सेल की शीट की तरह काम कर रहा है। आपको यहाँ पे बेसिकली फ़ॉन्ट ज़्यादा नज़र आ रहा है, तो आप यहाँ पे जाएं प्रेफरेंसेस पे जाने के बाद अपीयरेंस पे जाएं, अपीयरेंस पे जाने के बाद बल्कि फ़ॉन्ट्स पे जाने के बाद SQL एडिटर का है, रिजल्ट सेट का है, इसको मैं 12 कर देता हूँ। स्क्रिप्टिंग का ठीक है, बाकी ठीक है। 12 किया, इसको मैंने किया यहाँ से बंद, इसको भी बंद किया, MySQL को रीस्टार्ट करता हूँ। तो जी ये इस तरीके से आपके पास यहाँ पे अमार डी बी है, मैं यहाँ पे इस पर क्लिक किया तो ये वाला शो हो गया, codanics पे किया तो codanics यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो अमार डी बी पे करने के बाद टेबल पे जाने के बाद शागिर्द के डेटा को व्यू किया तो ये देखें इसका फ़ॉन्ट साइज़ छोटा हो गया। तो इस तरीके से आप पंगे ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा पंगे ले सकते हैं, और ये चीज़ें जो हैं ज़्यादा मैटर करती हैं। अब हमने अगला काम क्या करना है, अगला काम जो करना है वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। उसमें हमने बेसिकली ऑनलाइन डेटाबेसेस को डाउनलोड करने के बाद बड़े से बड़े डेटाबेस को SQL के अंदर मर्ज करना है। सो, कहीं जाइएगा मत, इस वीडियो को बार बार प्रैक्टिस करें जो मैंने इंटरफेस के बारे में बताई है। अब अगली वीडियो आने लगी है कि SQL के डेटाबेस को इंपोर्ट कैसे करना है, ठीक है जी। यहाँ पे हमने देख लिया CSV के डेटाबेस, अब SQL का बड़ा डेटाबेस कैसे इंपोर्ट करना है। सो स्टे ट्यून्ड, मैं अभी आ रहा हूँ, कहीं जाना नहीं।